नमस्कार, स्वागत है। देख रहे हैं ज्योतिष ज़रा हट के, आपके साथ मैं हूं आपका Astrofriend Santosh Santoshi. Series चल रही है इस समय राशियों के आंतरिक गुप्त शक्ति से उन राशि वालों का, लग्न वालों का परिचय कराने का। आप जान लीजिए कि what is your strongest point, आपकी सबसे, आपका सबसे मजबूत पक्ष क्या है। हर कुंडली में राशिगत और भावगत और ग्रहगत, राशिगत, भावगत, ग्रहगत प्रकृति अलग-अलग शक्ति देती है। उसको हम द्वितीय, अष्टम, द्वादश से रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। ज्योतिष में जितना डूबेंगे उतना पता चलेगा कि you know nothing. हम तो आज जैसे लगता है अभी नई-नई शिक्षा शुरू की है। मिथुन राशि की चर्चा करेंगे आज, मिथुन लग्न की चर्चा करेंगे आज। मिथुन राशि, मिथुन लग्न एक तरह से कालपुरुष की कुंडली से देखा जाए तो तीन नंबर की राशि होती है। जहां तीन लिखा रहे वहां समझिए मिथुन है। पराक्रम, थर्ड हाउस पराक्रम का कारक होता है, छोटे भाई का भी कारक होता है। मिथुन राशि वालों के लिए इनका सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट क्या है, सबसे ज्यादा गुप्त और सबसे मजबूत पक्ष क्या है? अगर आपकी राशि, अगर आपका लग्न मिथुन है, अब राशि लग्न दोनों देख लीजिएगा भैया। हम यहाँ बार-बार कहते हैं, जो भी चीज़ मैं राशिगत तरीके से बताता हूँ ना तो थोड़ा सा डरता हूँ मैं, क्योंकि ये थोड़ा टेक्निकल चीज़ है, तो डर लगता है कि आप समझ पाएंगे नहीं समझ पाएंगे। हालांकि उम्मीद करते हैं कि ज्योतिष के इतने जानकार तो हो ही गए होंगे आप सब, हमसे इतने सालों से जुड़े हैं कि आप डिग्री देख सकते हैं। और आजकल बहुत ईजिली सॉफ्टवेयर्स हैं, मोबाइल में एप्लीकेशंस हैं, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, पता कर सकते हैं आपका लग्न राशि क्या है, दोनों की डिग्रियों में मजबूती कौन सी है। तो मिथुन राशि और मिथुन लग्न का सबसे स्ट्रांग, सबसे मजबूत पक्ष हम बताने जा रहे हैं। आपके अंदर सबसे मजबूत पक्ष है आपका बचपना। ये आपका सबसे स्ट्रांग पॉइंट है।
भले ही आप 50 साल के हों, 60 साल के हों, बट अगर आपकी राशि मिथुन है, आपका लग्न मिथुन है, तो आपके अंदर की चंचलता, आपका, आपके अंदर का किडिश बिहेवियर, बच्चों जैसी हरकतें, आपके अंदर की ये जो, ये जो क्वालिटी है, ये बहुत स्ट्रांग पॉइंट है। कितना भी अंदर दर्द होगा, लेकिन आप एक खिलखिलाकर बाहर आने वाले व्यक्तित्व के धनी हैं। इसका एडवांटेज जो आपको अपने जीवन में सबसे ज़्यादा लेना है वह आशीर्वाद लेने के लिए करना है। मान लीजिए कोई आपके इष्ट मित्र यार परिचित दुखी हैं बहुत ज़्यादा और आपको पता चल गया कि वो बहुत दुखी हैं, किसी तरह की मिसहैपनिंग हो गई है, उनका दिल टूटा है, उनके घर चोरी हो गई, कुछ भी हो, आप अगर चाहेंगे तो आप उन्हें हंसा सकते हैं और ये बहुत बड़ी क्वालिटी है। इससे इतना आशीर्वाद आपको मिल जाएगा कि आप कभी जीवन में दुखी नहीं रहेंगे। तो आपके अंदर मिथुन राशि बुध के स्वभाव के कारण और थर्ड हाउस के कारण यह सद्गुण, यह सद्भाव, यह स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट प्रकृति आपको दी है, जिसका इस्तेमाल आप दूसरों को हंसाने के लिए जरूर किया करिए, जिससे आपके जीवन में कभी दुख ना आए। उनका आशीर्वाद, उनका स्नेह, उनका लगाव वो आपको मिलता रहे। इसको पहचान लीजिए और इसका इस्तेमाल खूब जीवन में आगे बढ़ने के लिए करिए। बहुत आभार आप लोग का व्यक्त करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप इससे ज़रूर लाभान्वित, लाभान्वित होंगे, क्योंकि इसीलिए मैं इसका प्रयोग बताता हूँ कि आप इस शक्ति का प्रयोग कहाँ करें, इस स्ट्रेंथ का प्रयोग कहाँ करें, कैसे करें। उससे आपके जीवन में आज इस, इस सीरीज में जो मैं शक्तियाँ बता रहा हूँ उसका इस्तेमाल इसीलिए बता रहा हूँ कि उससे आपको फिर आगे बहुत प्रोग्रेस मिलता जाएगा। तो चलें, उम्मीद करते हैं आप लाभ जरूर लेंगे। वीडियो को शेयर ज़रूर किया करिए, उससे हमारा भी प्रचार प्रसार बढ़ता है, हमारा एस्ट्रो फ्रेंड का कुनबा बढ़ता है और आगे बढ़ते हैं हम सब। Thank you so much आपके प्यार के लिए। अनुमति चाहेंगे, अपना बहुत ख्याल रखिए, हंसते मुस्कुराते खिलखिलाते रहिएगा। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे। और हाँ, किस शहर में कब कहाँ मिल सकते हैं लास्ट में देख लीजिएगा। Thank you.